पांक चरंग के चुनाव अब तक हो चुके हैं, आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत हैं, अब News 18 इंडिया का काफिला पहुँच चुका है हरियाना, मैं रुबिका लियाकत, कार में सरकार का ये एडिशन लेकर आपके साब में हाजर हूँ, यहां आज हमारे साथ होंगे हरि युवा चेहरा, वो युवा चेहरा, दुश्यन चौटाला, जेजेपी को बनाने वाले और आगे लेकर जाने वाले हमारे साथ मौजूद हैं, तो आप तयार है, तो चलिए, तयार है हम उन तमाम सवालों के साथ, क्योंकि हरियाना वो इकलोता राज्य है, जहां पर सबज युवा चेहरा है, कि होने क्या वाला है, तो हम सवालों की जड़ी शुरू करते हैं, कैसा चल रहा है युवा चुनाव है, लग बग 62 दिन का चुनाव परचार लोकसभा के लिए पहली बारी हुआ है, और 2014 का जब मैं चुनाव लड़ा था, उसमें तो मातर 28 दिन है, मैं बानता हूं, बहुत अलग नतीजे आएंगे, बहुत बदलाव लोग चाते हैं, एक तो आपके मन और आपके दिल को भी तो कोई समझ नहीं पा रहा ना, दुशिम जी, कभी आपको महबत आम आदमी पार्टी से हो जाती है, कभी आपका दिल बीजे पी संग लग जा था, और उस समय एकदम लोकसवा का चुनाव का दौर था, उनके साथ मिलकर हम चुनाव लड़े थे, और चुनाव के बाद आम आदमी पार्टी ने ने ले लिया था कि वो विधान सबा चुनाव नहीं लड़ेंगे, तो हमने सभी नबे सीटो पर कंटेस्ट किया, और नब लगता है कि बड़े अच्छी सरकार साड़े-चार साल चलाई है जिसने परदेश को बढ़ाया, लब घजब की केमिस्टी थी, दोनों अलग विचार धारा हैं, एक नौन जाट पार्टी, एक खालिस जाट पार्टी, साड़े-चार सब कुछ बढ़िया चला, और वो भी त मिकता थी महिला और युवा, और हमने उनके लिए बहुत करकर दिया है, आज परदेश के अंदर पंचायती राज में 50% महिलाओं को इस्सेदारी देने की बात हो, राशन डीपो में इस्सेदारी देने की बात हो, युवाओं के लिए 75% लोकल इंप्लॉइमेंट कानून ल उसको मजबूत करने के लिए उठाए और अलग क्यों होए फिरा, शीट शेरिंग की बात थी और कोई भी पॉलिटिकल पार्टी होगी, वो यह चाहेगी कि जो उनकी प्राथमिकताओं की सीट है, उस पर चुनाव लड़ा जाए, लेकिन कह रहे हैं, आप बड़े वाले चा इसी एको पंचायती राज में इस्सेधारी जी, आजनाई, तेली, कुमार, सुनार, लोहार को, पंचायत में मेंबर बढ़ना भी बहुत बड़ी बात होती थी, और आज इनकी इस्सेधारी सुनिश्यत करनी, कुझे लगता है एक बहुत बड़ा कदम है, कोई कास पॉलिटिक्स ना तो हमारे संक्ठर ने कभी करी, और ना आने वाले भविश्य में हम सोचते कि हमें इस तरह की पॉलिटिक्स की परदेश में जरूरत है, लेकिन मेरे सवाल का आप जवाब नहीं दे रहे, क्या ऐसा होगा कि आप, चलिए मालिया, आपको बाकी सब लोग भ अथे गल्थ है, नहीं, चुनावों के बात साथ जा सकते हैं, बिल्कुल, मुझे नहीं लगता, आज को परिस्तेती बढ़ी, अभी अगर लोग सबा चुनावों की तो बात हो ही रही है, विधान सबा चुनावों मतलब सरकार गिर रही है, नायब सेनी की, आपने कहा कि मैं कॉंग्रेस को बाहर से समर्थन, इस मामले में देने को तयार हूँ, खबर ये आ रही है कि उनकी सरकार गिरे ना गिरे, आपकी पार्टी दो फार हो जाएगी, एकदब माहराश्र की तरह, पार्टी के अंदर उस समय भी लोग आये थे, और संक्ठन के बाहर से अपने लोग चैनल से आज रहा है, और दो साल बाद बदल जाए, और दस साल बाद आपको ये लगे कि मुझे प्राथमिक चैनल में ही बापिस जाना है, तो क्या आपको कोई चुनाव में रोक सकता है, ये चीज़े समझने की है, वो बात मैं समझ गी, लेकिन माली जी वो चैनल ही तोड आदमी, जैसा आपकी पार्टी को लेकर इस वरती है, आपको एक चीज़ अशोर कर सकता हूँ, कि दस में से सिर्फ दो लोग है, आप और आपकी मम्मा में, पर आपके तथे खरा गल्थ है, आज के दिन भी तीन लोगों ने डिसेंट किया है, और उन तीनों के खिलाफ पार है, कि उनकी सदस्ता आप जाएगी, वो एक समेले का टैक भी नहीं लगा पाएगी, और हमने उस कारवाई की मांग को आगे कर दिया है, और जो कारवाई होगी अब तो बॉल्स इन स्पीकर्स कोट की स्पीकर उस पे कदम उठाएगी, आपने तो खत भी लिखा है बकाईद नाइब सेड़ी को शपत दिलाई, उस में से तीन विधायक चालिस में से और डी गवर्नर को लिखकर भेज चुके हैं, कि हम सरकार से समर्थन बापिस लेते हैं, दो एक निर्दलिये विधायक जिनने बारतर जिनता पार्टी जोईन कर ली, रंजीत सिंग जी, उनकी सदस् कर दिया था, और वही दूसरे मनोर लाल जी, जिनने नाइब सेड़ी के लिए अपनी सीट को छोड़ा, तो दोनों की मेंबर्शिप ऑलरडी कैंसल हो चुकी है, तो 5 MLA उस सरकार से माइनस होगे, 41 आगे, और आज की 88 की असेमली में, 45 का आंकडा चुना भारते जिनता पार कि आप रोटेस्ट कराईए, प्रेजिदेंस रूल लगाईए, और एलेक्शन कमिशन को लिखित में दीजिए, कि परदेश में दुबारा चुनाव कराएगा, आप कॉंग्रिस के साथ जा सकते हैं, बिलकुल नहीं, हम अपने दम पर चुनाव लडएगे, और नभे की नभ इसका साथ दिया, ना हमने बीजेपी का साथ दिया, हमने अरियाना के विशे में, जिसने मुद्दा उठाया, उसको उस समय हाउस अफ्ट फ्लोर में हमें लगा, कि हमारी प्राचमिक्ता जैसे जी एस्टी का इशू था, वो देश के लिए अच्छा था, तो उस समय तो सार प्रमुख मुद्दे, चाहिए वो रेसलर्स की मांग रही हो बिजभूशन शारन सिंग के खिलाफ कारवाई करने की, या फिर किसान कानून रहे हो, ये इन दोनों में आप मस्बूती के साथ बीजेपी के साथ फढ़े रहे, अंदर खाने जरूर आप उनको वांड करते रह हैं, दोनों इशूज जो रिलेट करते थे, और सेंटर गॉर्मेट करते हैं, और दोनों इशूज पर उस समय हमने अपना स्टैंड क्लियर रखा, हमारे रास्ट्रे अधेक्षने करिशी कानूनों पर भी स्पस्ट कहा था कि ये कानून बापिस हो और अमने निरंतर अधा पर्टी तो हमारे भिना भी परदेश में सर्कार चला रही है, और यहां रेसलर का इशू था, दिल्ली पुलीस का ब्रेजबूशन सिंग और रेसलर का मामला था, उसके अंदर हर्याना सर्कार का कोई ओचते ही नहीं बनता था, इंटर चरने का, पर वोटर तो आपके रही है, विशे पर चर्चा भी होती रही है, क्योंकि यह सेक्शूल अराश्मेंट का मामला था, इसके अंदर शायद गवर्मेंट से पहले, पुलीस had to do all the inquiry, जो दिल्ली पुलीस ने करी है, और जो पिछे ले दिनों मीडिया रिपोर्ट से भी मैंने देखा है, कि आज के दिन उसमें चार्च फाइल होगी है, चार पांच चार्जेज भी लगे है, लेट सी अब कोट क्या लेता है, लोग सबाच चुनाव उपर मैं आपको दुबारा लेकर आ रही हूं, चार्सो में से कितनी सीटी दे रहे हैं आप बीजेपी को, बीजेपी कह रही है चार्सो प अब बार के साथ ये 200 दाइसो के बीच में निपते हैं, अरे बाप बड़ा, वे कह रहे हैं डाइसो? अब तो 250 माइनस पहले दिन का कह रहा हूं, अच्या, और आपको कितनी सीटी आ रही है, हर्याना में? मैं तो ये मानता हूं, हमारी चाय गुरगाओं की सीट हो, फादिल आपने तो बहुत बड़ा आरोप लगा दिया, दो पूर मुख्यमंत्रियों पर, आप कह रहे हैं, हुड़ा साथ इनको मदद कर रहे हैं, मनोहरलाल खटर को, मनोहरलाल उनको मदद कर रहे हैं, दोनों एक दूसरे की सीट बचाने के लिए, और ये साथ गाट तो पबलिक के सामने हैं, एक सेकिन, आप ये कह रहे हैं, बीजेपी और कॉंग्रेस में नहीं हुए, बिलकुल, बुपेंदर हुड़ा के खिलाफ जो सीबिया और एडी के मामले हैं, और वो साफ दिखाते हैं, कि उस डर से, निरंतर, बुपेंदर सिंग हुड़ा ने जिस तरह का कैंडि सेलेक्शन किया है, कैंडिजेचर जोड़ा है, वो लोग मदद करी रहे हैं, आज के दिन आप देखिये, दिगज निता कॉंग्रेस की किरिन चौजरी थी, बिवानी मेहंदर से लट सीट से उनकी टिकेट करी, कैप्टन अजे आदफ, जो पिछली बार उने 5 लाख वोट ल इस चीज के लिए उनने ऐसे निड़ने लिए, क्यों समय अनुसार, उनने कहीं न कहीं बीजेपी के साथ खड़े होने का काम किया है, और आप करनाल की सीट देखिए, करनाल के अंदर बुलेशा जैसे निता, जो तुनाव लड़ना चाहते थे, उनकी सीट काट कर, और रात तिकेट गुहाना से ले जाकर एक युवा को देजी जिसको करनाल में को जानता है इसका पता करनाल का नहीं है और आज वो तुनाव लड़ रहा है और उसको यही पता की जिला देख कौन है, अलका देख कौन है, तो आप यह कहरे हैं, दोनों मिले हुआ है, बिलकुल मिले और दिपेंदर को जिताने के लिए मनौरलाल जी आज मोदी की रेली नहीं कराते रोतक के अंदर, वहीं करनाल के अंदर, कॉंगरेस का को जीगर नहीं नहीं आ रहा है। अच्छा मोदी का चुके आपने जिक्र कर ही लिया है, आपको कैसे नेता लगते हैं? जहां बाद निता की है, आज के दिन देश में बहुत सी ऐसी चीजे हैं, जहां लोग अपना माइंडसेट दुबारा रिवाइस कर रहे हैं। फॉज में 10% हिस्सा रखके बैठा हैं। और अगर इस तरह की चीज महां हुई है, तो लोग अब धीरे-धीरे इस चेहरे को भी समझ रहे हैं। और मुझे लगता है इसी हिसाब से वो डालने का काम करें। मतलब इस तरह की चीज में आप कह रहे हैं कि वो… अब जिस तरह की चीज मलिक साब ने बताई जो समय जो मुकश्मीर के गवर्नर थे। जिस तरह की बात और लोगों ने बताई जो इस पूरे प्रीफेस में इन्वाल्ड थे। बताया गया कि यह जो कारवाई हुई है इसके तक्ते गल्द दिखाए गए, प्लॉटिड था। तो कही न कहीं जनता आप समझती है। अब हर रोज आरक्षण की बात होती है, मंगल शुत्र की बात होती है, देश की प्रगती की बात चुक जाती है। तो यह clarity तो लोगों के मन में आई रही है। पर तब तो आप सरकार के साथ थे ना, जब यह सारा हो गया, जीत कर आगये, फिर आपने समर्थन दिया सरकार को। मैं में मेंबर ऑफ पार्लिमेट नहीं बना, आम 90 सीटे लड़े थे। ने ने, मैं तो यहां की बात कर रही हूं, हर्याना की। अर्याना का चुनाव तो उसके छे महीने बात थे, प्रस्तितिया बिलको ललग हो चुकी थे। लेकिन मलिक साब ने जो बाते बताई उस वक्त आपको यह बाते नहीं पताते हैं। मलिक साब ने तो अभी बताई है, पिछले शायद एक साल पहले। तो तब आप बीजेपी के साथ थे, तब आपने साथ क्यों नहीं छोड़ा। कि विश्य साथ छोड़ दे, हमने प्रगती प्रदेश की कराने के लिए। हमारी पार्टी के गोशना पत्र का इससा पूरा कराने के लिए। हमने एक common minimum program में प्रदेश में सरकार चलाए। उस common minimum program के तहट आज हमने 80% आफ आर मैनिफेस्ट को पूरा किया इसके और जनता के लिए जनता ने हमें जिस पात के लिए वोट गये था हमने पूरे कराए जिए। आपने का मोधी के नाम से अब जनता जो है इतना connect नहीं कर पाती है जितना पहले के चुनाबों में हुआ करता था बिल्कुल है और यह नतीजे लोकसुबा के बाद भी भी दिखा देखे और इसलिए अब 200 नंबर दे रहे हैं राहुल गांधी से connect कर पा रही है तेकि आज क दिन एक टेंपरामेंट जरूर बना है देश के अंदर कि जो मोधी को रहेगा लोग उसको जिताएगा तो कुछ रहारा मोधी हर सीट पर अलग है और मैं आपको यह ओन रिकॉर्ड आज कहता हूं कि रीजनल एस्परेशन जो है वो इस बार जा देखे रहे हैं उनके सामने सबसे बड़ा चैलेंज होगा कि रीजनलिजम इस बार मजबूत होगा चाहे आप बीजेडी का उठाके देख लीगा उडिशा के अंदर चाहे आप टीडीपी को बीजेपी साथ लाई वो वाक्य उठा लीजेगा चाहे आप तेजस्वी की महनत देख लीजिए ममताजीदी जो शेत्रे दल है और यह हिस्ट्री रही है दस-पंदरा साल बाद बापिस देश रीजनल अवाजों को ताकत देता है तो इन में से एक कोई चेहरा आपको नजर आ रहा है जो प्रदानमंत्री पत का प्रबल दाविदार है आपने ममता दीदी का जिक्र किया है एजस्वी चेहरा 1989 में कोई था सबसे बड़ा चेहरा चौधरी देविलाल जी को जब फ्लोर लीडर चुना उनने खड़े ओकर विश्वनात पुरताप सिंग्पदेश का प्रदानमंत्री बनाए चेहरा तो जनता चुनकर भेजेगी उसमें उस लीडर्शिप की बात है लेकिन दुख तब तो सैक्रिफाइस की परकाष्णा हुआ करती थी आपको लगता है कि आज वो सैक्रिफाइस इन नेताओं में दिखता है कि किसी एक के नाम पर सबके सब इकठे हो जाएं बविश्य को को बता रहीं है तो यह मांता हूं कि हमारी जनरेशन में शायद यह अश्वर पहली कि लड़ाई लगा है जनित के मुद्व पर काम करना और उसमें से शायद कोई भी ऐसा नहीं होगा वूज उन्फिट तू पॉलिटिक अगर उन्फिट है तो जबता उसको तूने कि पर मैं कहा रही हूं प्राइम मिनिस्टिरियल कंड़िट प्राइमिनिस्टिरियल आप कि क्यों साथ साल से उपर का आदमी देश का परधान मंतरी बने आज ऐसा आए ती चालिश पेंतालिश पचास साल का जो अगले तीस साल की लिटरिशिप तो देश को दे ऐसा हो सकता है कि आपका नाम अचानक से उभर आए नहीं मैं तो आज के दिन इतनी बड़ी सोच नहीं मेरा काम मुझी अर्याना प्रदेश की राजनिती के अंदर मेरा ईनत करना है और वह मैं करता होंगा, क्या बगवान पुश्य में करें आपको खूब सारी शुप कामना आए, बहुत-बहुत शुक्री है हमसे बातशीत किरने के लिए, और जैसा मैं हड नेता से जो यहाँ पैसेंजर सीट पर बैठता है कहती हूँ चार जून को दुबारा आपसे मुनाकात और बात होगी तो चार जून को मिलेंगे आप वाले आकड़े का हम मन्तन और चिंतन करेंगे आप कह रहे हैं धाई सो एंडिये को मिल रहा है बिल्कुल मैं यह माता टू फिफ्टी के से कम आ मरसा जूने के लिए थैंक यू सो मुझ थैंक यू सो मुझ थैंक यू